भंडारे में मिलने वाली बिलकुल सिंपल सी आलू की सबजी और उसके साथ में पूरी सब दिवाने होते हैं लेकिन घर में जब हम कोशिश करने बैठते हैं तो बनती ही नहीं है पूरी कोशिश करते हैं सारे मसाले डालते हैं लेकिन बनती ही नहीं है पता नहीं कहां क्या गर्वड हो जाती है तो चलिए उस गर्वड को ढूंडते हैं और उसी तरह की सबजी बनाते हैं जैसे बंडारें बनती हैं और हाँ पूरी भी वैसी लाज़ावा बनाएंगे कैसे है मैं स्वाद के मित्रो मैं शैब वूपी आपका स्वागत करता हूँ अपनी अन्स के चल में आलू मटर की सबजी बना रहे हैं तो उसके अंदर अबलेवे आलू लेते हैं कई बार क्या होता है आलू पानी पीये वे होते हैं तो उस से बन diamondsia win we देखिए कैसे उबालना है इसका मैंने कई बार अपनी वीडियो में जिक्रिकियावा है इस तरह से आप इसको मैश कर सकते हैं लेकिन पूरी तरह से तूटना नहीं चीह है यह हलके से बड़े-बड़े चंक्स रहने भी चाहिए इसमें भंडारे वाली सबजी के अंदर धही का इसमाल किया भी जाता है और कई जेगे नहीं भी किया जाता है हम यहाँ पे एक कब धही का इसमाल कर रहे हैं इस से जादा मत लेना इस से जादा लेंगे तो फिर धही का प्रभाव जादा आ जाएगा दही खट्टा नहीं होना चीए, इस बात का जरूर ध्यान रखें आदी छोटी चमज, हल्दी पाउडर, एक छोटी चमज, कश्मीरी लाल मिर्च, आदी छोटी चमज, रेगुलर मिर्च, धनिया पाउडर, दो छोटे चमज रहेंगे और कच्चा जीरा पाउडर, एक छोटा चमज से थोड़ा सा कम, अब सभी चीजों को इसके साथ में मिक्स कर लेते हैं गरम मसाला यहां पर नहीं डालना है, गरम मसाला हमेशा लास में डाला जाता है, क्योंकि गरम मसाले का इस्तमाल खुश्बू के लिए होता है दही को अच्छी तरह से फैंट ले वहना कईबा दही फड़ भी जाता है, तो यहां पर मैं डाल रहा हूँ लगबग तीन बड़े चमज सरसो का तेल, आप चाहें तो कोई दूसरा तेल भी इस्तमाल कर सकते हैं यहां बंडारे वाली सबजी के अंदर खड़े मसालों का बह तेल गरम हो चुका है, सबसे पहले एक सूखी लाल मिच तोड़के डाल दी, हलका सा कलर छोड़ा तेल के अंदर उसके बाद में एक छोड़ा चमज जीरा, जीरे का कलर जैसे ही चेंज हुआ, देगे वाइटनेस आगी ना, उसके तुरंत बाद में यह खड़े मसाले, और खड़े मसालों में से खुश्बू आने लग जाए, हलका सा रोष्ट हो जाए, उसके बाद में यह दो हरी मिच में चौप की वी यह डाल दीजेगे, यह तो कम कर दीजेगे और यही पे लगबग 2 इंच अदर कटुकुड़ा जिसको में चौप कर लिया था, आप चाहें त अद्रक जलने लग जाएगी, मिर्ची जलने लग जाएगी, फिर कड़वा पन लेके आएगी, अगर आपको ऐसा लगता है कि गैस के बहुजा तेज हो रही है तो आप बंद भी कर सकते इसको, यहां मुश्किल से 2 मिनिट हुए है, हलकी हलकी सी खुश्बू भी आपको आन तो जो तैट तैट सालगता है अहलका सा हालगता है वो नहीं लगेगा आपको और मयं तो मटर कहने मजा भी आएगा, हलका साभून ना है यह उऋ यह फुछिचा मटर के अदर साफेधी या गगी है मतलब कि मटर अच्छी तरह से भुन गए है अब इस सब से पिलाटतर से exterior तुमाटर पूरी तरह से गल गया है आपको हमेशा बोलता हूँ कि तुमाटर अच्छी तरह से पकना चाहिए अगर तुमाटर में हलका साभी कच्छा पन रह गया तो सब्जी में गड़ड हो जाईगी जो दही के साथ मसाले गोल के रखेते यहां पर डाल देते हैं गैस की फ्लेम को बिल्कुल कम कर दीजिये यह और जब तक उबाल नहीं आ जाता इसको लगाता इस्टे करते रहें मसाले में से Bena washout और stalls बढ़ें जूनाथ किफा अई हो और सब्सक्नले मैं वह तऑ नहीं जाए है कि पदनें कि लगना यहाँ this बनाता है हल्वाई कोई सी भी सबजी बना रहो यह जरू डालते हैं काला नमक गंदक वाला फ्लेवर टेस्ट के साफसे डालें और अब डालेंगे इसमें उबलतावा पानी पानी डालेंगे हम इस हिसाब से कि कितना हमको पतला कितना गाड़ा चाहिए तो मैंने लगबग डेड़ कप यहां पर डाल दिया है पानी तो उबला हुआ पानी है तो उबाल तो वैसी आगया है इसके अदर उबाल आगया है तो अब आलू भी एड़ कर देते हैं बंडारे वाले जो अलू बनाया जाते हैं उसके अंदर आलू को भूनते नहीं है वो लोग डायरेक्ट इसी तरह से डालते हैं इसलिए मैं इसी तरह डाल रहा हूँ थोड़ा सब पानी मुझे कम लग रहा है तो मैं और थोड़ा पानी डाल रहा हूँ यहां पर लगबाग आदा कपके आसपास और क्योंकि पानी रिडूस हो गए यह करने लिए इंतजार करते हैं निदिन देखिए उबाल तो आ गया लेकिन हम एक गल्ती गरते हैं यहापे कि वाल आ गया है सबजी बन गई चाहिए नहीं अदय हमने डालू नहीं है और ये रहा एक बड़ा चम्मच कसूरी मेती रोस्टेड कीवी डाल देते हैं ऐसे गरम मसाले इसमें डला हुआ है खड़े मसाले फिर भी एक चोथा ही चूटी चम्मच घर का बनावा गरम मसाला नाम का और ये तो भई श्रद्धा के अनुसार जाएगा जाएगा व को की गहूं का अठागा धा गैहूंके अठे को कभी न चाने क्योंकि उसके अंदर चोकर होता है फाइवर होता है वह हमारी सेहत केरें काफि अच्छा होता ये पियर इसमें डालेंगे हम एक विदमी चम्मच अजवाइन ये बभी हिस्तेशिग का च्भी होता है को गूंदना होगा तो यहां पर देखे एक टाइट आटा हमने यहां पर गूंद लिया है इस तरह से दबाएंगे इतना ही दबना चाहिए सॉफ्ट नहीं होना चाहिए अगर सॉफ्ट हुआ तो यह तेल को एब्जाब करेंगी पूरिया अब क्या करना है इसको लगभग 10-15 मिनिट का रैस देते हैं जिससे कि हमारा आटा सेट हो जाएगा तो यहां डो को अराम करते हुए लगभग हो गया है 10-15 मिनिट और अब इसको थोड़ा सा सॉफ्ट करना होगा यह प्रोसेस बहुत ज़रूरी है और इसी के साथ-साथ हम यहां पर डालेंगे थोड़ा सा आउल से सॉफ्ट होता ही है लगबग ॥े फेशिस के चुड़ा चममचं में टेल लादिया यहां पर तेल आटा गूंते टायम मत डालना बात में डालना अब पूडियों के पीडे काटलेते हैं पीडे एकसाथ काटलीजी आप आसानी रहेगी बार बार तोड़ने की गोल गया, और यह कुटावा होता है इसको गोल करने की जरूतनी होती है, इसको हलका सब्सक्राइब इसको प्रेस किया इसको यह बन गया, जो भी आपको आसान लगता हो वैसा आप कर सकते हैं, पेडों में हमने यहां पे थोड़ा से ओड़ा लगा दिया जिससे आपस में चि कर लेते हैं, तो देखे तेल अच्छा गरम हो गया है, पूरी डाल लेते हैं, हलका सब प्रेस करेंगे पूरी को, फूल जाती है पूरी अब इसको फटा-फट से टन कर लीजे, आगया ना फटा-फट से कलर, ज्यादा देर तक तेल में रखेंगे तो तेल को एबजर करती ह अब निकाल लिया, इतना ही टाइम लगता है पूरी बनने ने, अब सारी पूरी डाल देते हैं, जितनी अपनी कड़ाई में आ सकती है, और ये देखे सबजी का कलर, सबजी का टेक्स्चर, और खुश्बू तो आपको बनाने के बाद ही आएगी, जिसको भूख नहीं भी इस सबजी को देखके अपने आप लग जाएगी, ये देखिए, पूरी ठंडी हो चुकी है, अच्छी तरह से, फिर भी कहीं पे भी आपको तेल महसूस नहीं हो रहा होगा, ना आगे से कहीं से ओल दिख रहा है, ना पीचे से कहीं से ओल दिख रहा है, कितनी प्यारी पूर पूली भी है, पॉली भी नहीं है, ऐसी हो नीची है ना पूरी, और सबजी तो भाई मुह में पानी आ रहा है, ये देखिए, तो कैसे लगी आपको आज की रेसिपी जरू बताएं, अच्छे लगी तो लाइक करें, और मुझे सपोर्ट करने के लिए मेरे चैनल को जरू है, नई रेसिपी के साथ में, जाहें दोस्तों.